rawan जी के बारे में प्लीज़ नो कमेंट, मेरे फिर अंदर का ज्वालामुखी फट जाएगा कि हमारे बहुजन समाज की वरिष्ठ पत्रकार निधि रतन को इंसाफ दे, अन्यथा हम सभी संगठनों को लेकर चाहे कैसे भी करें हम एक बड़े आंदोलन की तैयारी करेंगे। नहीं देखो, ये तो एक छोटी सी चिंगारी है, अभी तो हमने चिंगारी जलाई है, विस्फोट करना तो बाकी है। अब हमें ये थोड़ी पता हमारा भाई हमें ही धोखा दे जाएगा, हमारी गर्दन पर छुरी फेर देगा, तो इसी वजह से हम थोड़ा अलग हुए।
इस वक्त मैं मौजूद हूँ यहाँ जंतर मंतर में, जिस तरह से National Dastak की Reporter निधि रतन के ऊपर हमला किया गया। ड्यू कॉलेज के बाहर कुछ भगवाधारियों ने उनका गिरवान पकड़ा, जबकि वो आ, एक रिपोर्ट को कवर करने गई थी। उसके लिए यहाँ पर लोग मौजूद हैं जो लगातार उनका समर्थन कर रहे हैं कि जिस तरह से निधि रतन के ऊपर हमला हुआ, एक बहुजन पत्रकार के ऊपर हमला हुआ, जो उनके दोषी हैं उनको कम से कम सज़ा मिलनी चाहिए। लगातार पुलिस प्रशासन से बात कर रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी के लिए मांग कर रहे हैं, जो दोषी हैं उनकी गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं। यहाँ पे लोग हैं। सर, तो जिस तरह से bahujanmedia के ऊपर लगातार हमला होता आ रहा है और आप लोग यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं, तो क्या लगता है कि मतलब इस तरह के प्रदर्शन, इस तरह के प्रदर्शन करने से कि सब रुक जाएगा?
देखो, सभी को क्रांतिकारी जय भीम, नमो बुद्धाय, जय संविधान, जय भारत। मेरा नाम लोकेश कटारिया है, मैं नेशनल bhimarmy बहुजन एकता मिशन सामाजिक संगठन का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ। हमें इस बात की सूचना मिली अपने बहुजन पत्रकारों के द्वारा ही, जो हमारे समाज के हितैषी हमारी बातें दिखाते हैं, उनके द्वारा ये खबर मिली कि अपने बहुजन समाज की एक बेटी निधि रतन, जो National Dastak की वरिष्ठ पत्रकार है, उसके साथ जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया गया भगवाधारी गुंडों द्वारा, उनके साथ मारपिटाई की गई और यहाँ तक कि उन्हें जान से मारने की धमकी दी गई। तो हमें पता लगा, तो हमने अपने स्तर से सोचा, जब हमारे बहुजन समाज के पत्रकार जो घर घर हमारी बातें पहुँचाते हैं, ये मूवमेंट पहुँचा रहे हैं घर घर, मीडिया के, अपनी socialmedia के ज़रिए अपना समय निकाल कर, तो उनकी आवाज़, वे तो हमारे लिए आवाज़ उठाते हैं शोषित पीड़ितों के लिए, लेकिन उनकी आवाज़ कौन उठाएगा? तो हमारे मन में आया विचार, हमने आज का टाइम डिसाइड किए और हमने ये सिर्फ एक प्रशासन को, दिल्ली पुलिस प्रशासन को ये एक छोटा सा ट्रेलर दिखाया है। अगर उस बहन को इंसाफ नहीं मिला तो ये तो कुछ भी नहीं, हम बड़ा आंदोलन करने की भी तैयारी रखेंगे, लेकिन जल्दी जो वहाँ के एसपी साहब हैं उनसे भी मुलाकात करेंगे। तो ये तो केवल यहाँ पुलिस प्रशासन को अलर्ट करने के लिए, ताकि निधि बहन को इंसाफ मिल सके, इसी वजह से ये एक छोटा सा प्रोटेस्ट है, बहुत हल्का सा। अगर ऐसा नहीं होता तो पूरे संगठनों को लेकर हम बहुजन समाज के जितने भी संगठन हैं एक बड़े आंदोलन की तैयारी करेंगे। देखो, हमें जो निधि, निधि बहन रतन का मामला था, हमारे एक बड़े भाई हैं जो समता आवाज़ चलाते हैं <clears throat> मनोज अंतानी जी, उन्होंने हमें इस चीज़ की सूचना दी तुरंत ही कॉल करके कि कटारिया जी ऐसे ऐसा बात होगी। हम मेरठ डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं और हमारा ज़्यादातर अड़तालीस घंटे सोशल मूवमेंट का ही काम चलता है, उसी पर काम कर रहे हैं। तो मैं फील्ड में था दूसरे स्टेट में, हम तुरंत वहाँ से तुरंत ही रवानी की और लोगों से बात की है, सभी से। सभी ने हमें दिलासा दिया कि हम इसमें ज़रूर आएंगे, लेकिन आज समाज चारों तरफ बढ़ चुका है, वरना आज भीड़ बहुत बढ़िया ठीक ठाक होती है, सबको नेता बनने की होड़ में है, लेकिन जो असल का काम है, जो ज़मीनी स्तर का काम है, वो लोग करना नहीं चाहते। तो हमने अपने स्तर से सोचा भाई दस पाँच आदमी हमारे दिल्ली के हैं तो हम इन्हें लेके भी प्रोटेस्ट कर सकते हैं। प्रोटेस्ट करना है, प्रशासन को दिखाना है, प्रशासन तक ये बात पहुँचानी है, तो हम चार लोग भी कर सकते हैं। अगर ज़रूरत पर आन पड़ी तो चार हज़ार भी लेकर आएंगे, चालीस हज़ार भी लेकर आएंगे, चार लाख भी लेकर आएंगे। तो जब तक निधि रतन बहन को इंसाफ नहीं मिलेगा तब तक ऐसी, अब तो छोटा सा, फिर अगला बड़ा होगा। और हमें उम्मीद है कि ये मामला प्रशासन तक पहुंच जाएगा। और उस वीडियो के ज़रिए भी देखा हमने, वीडियो में भी देखा कि हमारी बहन जब उनसे बचने की कोशिश कर रही थी तो वह हत्थापाई कर रहे थे, उनका मोबाइल भी गिर चुका था।
हम्म।
अब आप एक चीज़ बताइए, एक बेटी पे जब पाँच सात लोग बदतमीजी करेंगे, उसके गिरवा पे हाथ गिरेंगे, तो लड़की कहीं ना कहीं वो अपना बचाव तो रखेगी। वो क्या करती मजबूरी में, उसने भी हाथ अपने सुरक्षा आत्मरक्षा के लिए हाथ अड़ाया, तो उन्होंने अफवाह फैलाई कि निधि रत्न तो कॉलर पकड़ के धक्का दे दी। ऐसा कुछ नहीं था, हमने वीडियो देखा है डीपली, तो उसमें वो बहन अपनी आत्मरक्षा के लिए उन्होंने हाथ अड़ाया था। और ये संविधान में भी है, संविधान में भी है कि अपनी आत्मरक्षा के लिए आप प्रोटेक्शन ले सकते हैं अपनी। तो यही हमारा विशेष मुद्दा है। हम सरकार से यही मांग रखेंगे, दिल्ली सरकार और दिल्ली प्रशासन से, कि ऐसे दबंग और शरारती तत्वों के खिलाफ S C S T act के तहत मुकदमा दर्ज हो, प्लस गुंडा एक्ट लगाकर उन्हें जेल भेजा जाए। और जहाँ तक कि अगर हमारा बस चले तो ऐसों पर तो एन एस ए लगा के भीतर कर देना चाहिए। ऐसे लोगों की वजह से देश में दंगा फसाद होता है, इनकी कोई नस्ल ना कोई जाति होती है।
आपका क्या नाम है?
मेरा कहना है ये, मैं मेरा नाम किरणपाल सिंह है।
नाम क्या है? कहाँ से आए?
मैं दिल्ली से ही आया हूँ।
हम्म। तो मतलब जहाँ आप रहते हैं, आपने वहाँ के लोगों को जागरूक करने की कोशिश की कि जिस तरह से एक महिला पत्रकार के ऊपर, एक बहुजन के ऊपर हमला हो रहा है, तो हम सबको साथ लेकर चलना चाहिए और उस उनके लिए इंसाफ की बात करनी चाहिए।
जी, जय भीम, नमो बुद्धाय। मैंने वहाँ पर मैंने वहाँ पर सभी लोगों से कहा, उनको जताया भी, लेकिन सब लोग प्राइवेट जॉब करते हैं बेचारे। आजकल ऑडिट भी चल रहा है, तो इसलिए वो आने में असमर्थ रहे, नहीं तो यहाँ पर काफ़ी लोग आते। तो मैं तो यही कहूँगा उस बेटी को, निधि रतन को इंसाफ मिलना चाहिए। और हम सब लोगों का यही ध्येय है, अगर ऐसा हुआ और तो हम इससे ज़्यादा बढ़कर भी नहीं हमारी सुनी गई तो इससे बढ़कर भी हम आंदोलन करेंगे। जय भीम।
आप एक महिला हैं, जिस तरह से महिला के ऊपर लगातार पत्रकारों के ऊपर हमले हो रहे हैं, वो एक बहुजन समाज से आती हैं जो पहले पिछड़ा हुआ वर्ग है, अ, लगातार जातिवाद का उसके ऊपर दबाव बना रहता है, अपने भेदभाव होता रहता है और यहाँ पर जाति सूचक गालियाँ दी गई। तो क्या लगता है कि महिला होने के नाते कभी इस तरह का डर आपके अंदर पैदा हुआ?
हाँ, डर बहुत है, बेटी भेजने में भी डर लगता।
कल मेरी बेटी को पेपर और डर तो लगता है इतने घर नहीं आती है।
हम्म।
आजकल कितने अत्याचार हो रहे हैं, बेटी को डरते हैं लोग। हम तो ये चाहें कि इंसाफ मिलना चाहिए, जो होगा तो उसकी बेटी के लिए न्याय मिलना चाहिए सरकार में। बहुत जुल्म सह रहे हैं तो ये होना चाहिए।
आज मुख्य उद्देश्य है कि निधि रतन के साथ कुछ भगवाधारी गुंडों ने बदतमीजी की, मार पिटाई करने की कोशिश की और गिरवा पे हाथ डाला और जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया, यहाँ तक कि जान से मारने की धमकी भी दी। इसकी सूचना हम लोगों को socialmedia के ज़रिए ही हमारे जो मनोज अंतानी जी है, जो समता आवाज़ न्यूज़ चैनल चलाते हैं, उनके द्वारा मिली। हम उस टाइम एमपी में कैडर कर रहे थे, एमपी में हमारे प्रोग्राम चल रहे थे, हम तुरंत वहाँ से रवाना हुए और इसकी हमने एक सीमा रेखा बनाई। मैंने काफ़ी लोगों से, काफ़ी संगठनों से इस बारे में डिस्कस किए, तो उस टाइम में तो सबने एग्री हो गए थे, सब कह रहे थे। कल हमारे जो वे थे ना जिनकी वो पुण्यतिथि थी, वहाँ भी मैंने काफ़ी लोगों से बात की है दिल्ली में ही कि भाई आप लोग सब आइए, शांति स्वरूप बोध जी हैं, उनकी पुण्यतिथि थी, तो वहाँ पर सभी लोग आए हुए थे। हमने उनसे सबसे कहा, पर्सनली बैठ के कहा कि भाई हमारे समाज की एक बहुजन पत्रकार बहन है हमारी वरिष्ठ नीति निधि रतन, उसके साथ कुछ भगवादारी गुंडों ने बदतमीजी की, तो सब सहमत हो गए, आने के लिए सब एग्री भी हो गए। बुलंदशहर में तीन चार दिन से लगातार मैं ग्रामीण क्षेत्रों में कैडर भी कर रहा था, दिल्ली में भी काफ़ी लोगों का, लेकिन रिजल्ट ये रहा कि यहाँ पर को, कोई आने के लिए एग्री होता नहीं। कोई बात नहीं, जितने हम लोग थे, इसमें मेरी बेटी भी है मेरे साथ और मेरे साथ प्रदेश प्रभारी जी किरणपाल जी और राष्ट्रीय संगठन मंत्री है, उनकी मैसेज भी है। हम पाँच सात लोग आए हैं। हम अगर ये सोचते कि भीड़ आएगी तो कभी इंसाफ नहीं मिल पाएगा। इंसाफ लेने वाला हो तो अकेला आदमी भी ले सकता है, लेकिन भीड़ का थोड़ा वर्चस्व बनता है, सरकार पर दबाव बनता है। लेकिन हम socialmedia के ज़रिए यही कहना चाहेंगे दिल्ली पुलिस प्रशासन से और दिल्ली सरकार से कि अगर निधि रतन को इंसाफ नहीं मिलता, हम चार दिन का और अल्टीमेटम दे रहे हैं। चार दिन के अल्टीमेटम के बाद हम एसपी साहब से मिलेंगे, जो विश्वविद्यालय दिल्ली विश्वविद्यालय में लगता है, उनसे बात करेंगे। अगर हमारा कोई निष्कर्ष निकलता है तो अच्छी बात है, उन पर कानूनी कार्रवाई होती है और एस सी एस टी एक्ट के तहत उन पर मुकदमा दर्ज होता है और गुंडा एक्ट लगती है, तो हम बिल्कुल शांतिपूर्वक इस बात को मानेंगे। अगर नहीं कुछ होता है तो एक बड़े जन आंदोलन की तैयारी भी करेंगे और इसमें bahujanmedia का हम सपोर्ट लेंगे, क्योंकि बात एक bahujanmedia की नहीं है, बात है आज मान सम्मान की, बहुजन समाज की बेटियों की सुरक्षा की। अगर हमारे समाज की बहन बेटियों की सुरक्षा नहीं रही, उनका मान सम्मान नहीं बचा पाए, तो क्या फ़ायदा संगठन बनाने का और क्या फ़ायदा एकता का, और क्या फ़ायदा भाईचारे का।
आपको लगता है सरकार प्रशासन इसमें लापरवाही बरत रहा है?
देखो, सरकार अगर लापरवाही ना बरतता तो शायद अब लोग अरेस्ट हो जाते वे लोग, क्योंकि वो सत्ता में ए बी पी एक कोई छात्र संघ है जो आज पूरे भारत में चल रहा है, ये आरएसएस का एक विंग है जो स्टूडेंट विंग होता है, तो उसमें ही उसकी गलती क्या थी? निधि रतन केवल कवरेज करने के लिए गई थी और कवरेज करना एक पत्रकार का संवैधानिक और स्वतंत्र अधिकार है। और चौथा स्तंभ मान जा, माना जाता है इंडिया के अंदर पत्रकार को, जो मीडिया को बोलते हैं वो चौथा स्तंभ होता है। अगर चौथे स्तंभ सुरक्षित नहीं है तो आम जनता का क्या होगा? तो हम दिल्ली सरकार और पुलिस प्रशासन से यही निवेदन करेंगे कि हमारे बहुजन समाज की वरिष्ठ पत्रकार निधि रतन को इंसाफ दे, अन्यथा हम सभी संगठनों को लेकर चाहे कैसे भी करें, हम एक बड़े आंदोलन की तैयारी करेंगे।
धन्यवाद।
तो लगता है आपके आंदोलन से कुछ उनका प्रभाव पड़ेगा?
नहीं देखो, ये तो एक छोटी सी चिंगारी है, अभी तो हमने चिंगारी जलाई है, विस्फोट करना तो बाकी है, वरना आगे अभी प्लानिंग कर रहे हैं, अभी हम इसमें कुछ कह नहीं सकते, बट हम एक गुप्त तरीके से अभी पहले अपनी जनरल बॉडी की मीटिंग बैठाएंगे और जनरल बॉडी मीटिंग करने के बाद जिस तरीके से हमने 2 अप्रैल 2018 में भारत बंद किया था, हम जब एस सी एस टी एक्ट को बचाने में इतना बड़ा योगदान कर सकते हैं तो हम अपने बहुजन समाज की बेटियों को बचाने में क्या नहीं कर सकते।
हाँ, क्या विस्फोट क्या करेंगे आप मतलब?
फिर दोबारा से दो, दो अप्रैल 2018 दोहरा देंगे।
केवल बहुजन समाज की बेटी को बचाने के लिए धरना प्रदर्शन है या सभी समाज की बेटियों को बचाने के लिए?
भाई देखो, कायदे में तो बेटी तो बेटी होती है, वो किसी भी समाज, किसी भी जाति, किसी भी धर्म की हो, लेकिन कायदे में जो हमारे समाज की बहन, हमारे बहुजन समाज की बेटियों के लिए आगे बढ़ेगा, हम उसकी बेटियों के लिए आगे बढ़ेंगे। वरना जिन्होंने ये कर्मकांड करे हैं, क्या उनके बहन बेटी नहीं होगी? अगर वे इस चीज़ को सोच कर समझते तो वे इस तरीके की नीच हरकत नहीं करते। हम पूरे देश में सब बहन बेटियों का मान सम्मान भी करते हैं, उनकी आत्मरक्षा के लिए खड़े भी रहेंगे, लेकिन हम ऐसे नीच लोगों को मुंह तोड़ जवाब देंगे।
लोकेश, राजनीति में आना चाह रहे हो क्या?
नहीं, मुझे राजनीति में नहीं आना।
फिर ये जंतर मंतर पर आज नेशनल bhimarmy की पहली सभा है।
नहीं, सभा पहली नहीं है, इससे पहले भी ना ना नेशनल bhimarmy की दो सभा मैं कर चुका हूँ, 30 सितंबर 2018 में और 5 फरवरी 2019 में, 2 अप्रैल के आंदोलनकारियों की रिहाई के लिए।
नहीं, bhimarmy की थी
कुछ लोग ये आरोप लगाते हैं कि दलित का कार्ड खेलकर आप अपनी राजनीति चमकाते हैं।
दलित का कार्ड तो पता नहीं कितनों ने खेल गए, राजनीति चमका ली, ठीक है। हमें राजनीति नहीं चमकानी, हमें अपने मान सम्मान, अपने बहन बेटियों के मान सम्मान की लड़ाई लड़नी। अगर हम 5 आदमी आए हैं तो हम 5 आदमी आवाज़ उठा सकते हैं। आज 5 है तो कल 5000 भी हो गए, परसों 5 लाख भी हो गए, ऐसी कारवां बढ़ता है। साहब कांशीराम जी अकेले चले थे, बाबा साहेब अकेले चले थे, कारवां अपने आप बढ़ता चला गया। और
बहन जी भी लड़ाई लड़ रही हैं, rawan जी भी लड़ाई लड़ रहे हैं, आखिर कब तक चलने वाली है ये लड़ाई?
देखो, बहन जी की तो कोई हिरस ना कर सकता, बहन जी तो एक आयरन लेडी है जिसको दुनिया में नाम दिया गया। रही rawan जी की, rawan जी के बारे में प्लीज़ नो कमेंट, मेरे फिर अंदर का ज्वालामुखी फट जाएगा और मैं नहीं चाहता कि उस पर कोई मैं कमेंट करूं, क्योंकि उसने केवल समाज के युवाओं का भविष्य खराब करा, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता।
ये बड़ी बात है, आप उन पे आरोप लगा रहे हैं, क्योंकि दलित समाज के बहुत से युवा उनको यूथ आइकन मान के चलते हैं अपना।
देखो, अगर मैं झूठा आरोप लगा रहा हूँ तो मानहानि का मुकदमा दर्ज कर सकते हैं मेरे ऊपर। मैं तो जो भी सबूत के साथ मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सारे सबूत पेश किए थे, सारी चीज़ें, मैं खुद था उसका बहुत बड़ा समर्थक था, अपनी नौकरी, अपनी पढ़ाई, अपना घर बर्बाद करके आज रोड पर हूँ केवल उस भाई को सपोर्ट करने के लिए। अब हमें ये थोड़ी पता हमारा भाई हमें ही धोखा दे जाएगा, हमारी गर्दन पर छुरी फेर देगा, तो इसी वजह से हम थोड़ा अलग हुए और कोई दिक्कत
आज निधि रतन के लिए
प्रोटेस्ट किया है, उनसे मुलाकात हुई है?
निधि रतन बहन से मेरी मुलाकात नहीं हो पाई, shambhu भाई से मेरी कल बात हुई थी, तो अगर प्रयास रहा इस बार अगर नहीं मिल पाए किसी कारणवश, शायद हमारी बहन बिजी हो, हो सकता है, लेकिन मैं नेक्स्ट टाइम में जब भी एसपी साहब से मिलने आऊँगा टीम के साथ, तो तब मैं निधि बहन से ज़रूर मिलूंगा। एड्रेस आप ही बताओगे मुझे।
तो आपको नहीं लगता जिसके लिए धरना प्रदर्शन कर रहे हैं पहले उसे स्थिति को जान लेते, क्या मामला है क्या नहीं है?
स्थिति जान के ही तो आया हूँ, बिना स्थिति जाने थोड़ी आ गया मैं, आँख मीच के थोड़ी आ गया। हाँ ये है, बहन से मुलाकात जरूर करूँगा और उन्हें प्रॉमिस भी करूँगा कि जब तक हमारे संगठन में दम है, जब तक हमारी जान में जान है, हम इंसाफ दिलवा के हटेंगे।
ये वो बहुजन समाज है जिसको लगातार दबाया जाता है, बाहर नहीं निकलने दिया जाता। अगर कोई बाहर निकल कर आता है तो उसको जाति सूचक गालियां दी जाती हैं, उसके ऊपर दबाव बनाया जाता है, मारपीट की जाती है। अगर कोई बहुजन पत्रकार, एक महिला पत्रकार कवर करने के लिए जाती है तो उस पर मारपीट की जाती है, उसको गिरवान पकड़ लिया जाता है, लेकिन कार्रवाई के नाम पर कुछ नहीं होता। लगातार आवाज़ उठाई जाती है, यहाँ पर लोग आवाज़ उठा रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं उनके लिए ताकि उनको इंसाफ मिल सके। नेशनल दस्तक की Reporter हैं वो। आप सोच सकते हैं, मैं भी नेशनल दस्तक की Reporter हूँ तो बहुत प्राउड फील होता है ये सब चीज़ें देखकर कि नेशनल दस्तक की Reporter, उन्होंने अपने लिए आवाज़ उठाई, बहुजन समाज से आती हैं, आ, उन लोगों को सबक सिखाया वहीं पर, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। और लगातार जिस तरह से लोगों को समर्थन मिल रहा है ये बहुत ही अच्छा लगता है। मैं FARHEEN SAIFI, कैमरामैन ASHISH के साथ नेशनल दस्तक की।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।